वोट के लिए राष्ट्रपति महोदया जी, द्रौपदी मुर्मू जी को महा, को राष्ट्रपति बनाया गया। वो दिखाने के लिए बनाया गया कि हम, हमारा प्रेम आदिवासियों के प्रति है, दलितों के प्रति है, महिलाओं के प्रति है। तो मैं आपके माध्यम से पूछना चाहता हूँ, क्या कि इस देश में आज आदिवासी जंगलों में अभी भी लकड़ियाँ चुनने को मजबूर है कि नहीं? कि देश में जो जिस तरह से महंगाई व्याप्त हो गया है, बेरोजगारी व्याप्त हो गया है, इससे लोगों को निजात बहुत ज़रूरी है और लोग ये समझ रहे हैं। लेकिन मंदिर मुद्दा, मस्जिद मुद्दा ला करके आपसी लड़ाई लगवाने का काम ये लोग कर रहे हैं। तो
नमस्कार, मैं विकास सिंह और आप देख रहे हैं ek news24. देश में 22 जनवरी को भव्य रामलला का आगमन होने वाला है, लेकिन इस पर विरोध भी जारी है। लेकिन अब एक नया मामला इसमें निकलकर सामने आ गया है कि केंद्र सरकार के द्वारा देश के महामहिम यानी कि राष्ट्रपति को ही न्योता नहीं भेजा गया है, जिसके बाद congress जमकर हमला कर रही है और कह रही है कि जो बीजेपी है वो पहले से ही इसी तरीके से आदिवासियों की आवाज़ को दबाते हुए आई है और यही कारण है कि राष्ट्रपति को न्योता नहीं भेजा गया है। अब तमाम मुद्दों पर हमारे साथ बात करने के लिए इस वक्त आदित्य पासवान जी हैं। आदित्य पासवान जी बिहार प्रदेश congress सेवा दल यंग ब्रिगेड के अध्यक्ष हैं। सर, स्वागत है आपका। आ, सर, अब नया मामला निकलकर सामने आ गया कि राष्ट्रपति को ही न्योता नहीं भेजा गया है, जिसके बाद आप लोग हमलावर हैं। आखिरकार राष्ट्रपति को न्योता न भेजा जाना क्या संदेश दे रहा है देश में?
देखिए, राम मंदिर का निर्माण हो रहा है, ये सनातन के लिए एक सुखद अनुभूति है, इसमें कोई दो राय नहीं है। हमें अपनी आस्था में पूर्ण विश्वास है और हम इसका समर्थन करते हैं। लेकिन जो राष्ट्रपति महोदया जी का अपमान बार बार हो रहा है, ये पहली दफ़ा नहीं है, ये दूसरी बार ऐसा हो रहा है कि उन्हें निमंत्रण इसके लिए नहीं मिला है। तो ये राष्ट्रपति महोदया जी का सिर्फ अपमान नहीं है, ये पूरे देश की महिला का अपमान है। ये पूरे देश के आदिवासी हम, हमारे जो भाई बहन हैं, हमारे जो दलित भाई बहन हैं, उनका अपमान है। ये देश की दुर्भाग्यवश जितने भी औरतें जो विधवा हुई हैं, उनका अपमान है। और ये चरितार्थ करता है भारतीय जनता पार्टी और उस मनुवादी सोच का जिन्होंने विधवा प्रथा को स्थापित किया और इस चीज़ को लोगों के सामने लाया कि विधवा अशुभ होती है। तो क्या ये आज इस कारण से उन, उन, उन्हें निमंत्रण नहीं दिया गया? अगर ये कारण है तो ये बहुत दुख का विषय है और हम इसकी भर्त्सना करते हैं। और महिलाओं का जो अपमान है, आदिवासियों का जो अपमान है, दलित का जो अपमान है, विधवाओं का अपमान है, हम उनके समर्थन में वो जब जैसे बोलेंगे तैयार खड़े हैं।
क्या लग रहा है सर कि जिस तरीके से आप लोग पहले से ही ये कहते हुए आए कि जब वहाँ पे भूमि पूजन हो रहा था उस वक्त भी राष्ट्रपति को न्योता नहीं गया था, तो उस समय कहा गया था बीजेपी की ओर से कि उनका शेड्यूल जो है वो बहुत बिजी है, दूसरे कार्यक्रम में है, लेकिन अभी एक बार फिर से उन्हें न्योता न देना ये संदेश है कि जो नीचे जाती हैं, जो नीचे तबके के लोग हैं, उन्हें बीजेपी दबा कर रखना चाह रही है।
भाई अब तो मैंने कहा ना कि ये ये तो बचपना वाला बात हो जाएगा ना कि समय नहीं है, बिजी शेड्यूल रहता है। भाई प्रधानमंत्री जी जा रहे हैं तो वो भी, उनका भी तो व्यस्त कार्यक्रम रहता है, तो उन, वो कैसे समय निकाल के जा रहे हैं? तो ये भारतीय जनता पार्टी का पुराना चरित्र है और उस चरित्र को आज पूरे देश नहीं पूरी दुनिया के सामने ला के वो ले आए कि वो दलित आदिवासी को दबा के रखना चाहते हैं। वो महिलाओं का जो बात करते हैं महिला सशक्तिकरण की, वो सिर्फ कहने वाली बात है, वो धरातल पे नहीं है और वो सही नहीं है, उनका समर्थन नहीं है वैसा। अब आज देखिए किस तरह से बिल्किस बानो केस में क्या हुआ। ये एक महिला का ही अपमान है ना कि जो बलात्कारी थे उन्हें राज्य सरकार ने छोड़ दिया और सुप्रीम कोर्ट आज फिर से उनको वापस सजा दे रही है। तो ये क्या है ये सब चीज़? ये साफ साफ चरितार्थ करता है भारतीय जनता पार्टी का कि वो जो बोलती है और जो करती है, ये दोनों में बहुत फ़र्क है।
वो बोलती है वो अलग करती है। जिस तरीके से बीजेपी बार बार कहती है कि वो महिलाओं का सम्मान करते हैं, जो नीचे तबके के लोग हैं उन्हें ऊपर लाने का काम करें, यही कारण है कि हमने देश में आदिवासी चेहरा बनाया राष्ट्रपति, लेकिन उन्हें न्योता न भेजना, तो ये दोहरी नीति आप किस तरीके से देख रहे हैं? क्या कारण है कि बीजेपी इस तरीके से दोहरी नीति खेल रही है?
देखिए, वोट के लिए राष्ट्रपति महोदया जी, द्रौपदी मुर्मू जी को महा को राष्ट्रपति बनाया गया। वो दिखाने के लिए बनाया गया कि हम, हमारा प्रेम आदिवासियों के प्रति है, दलितों के प्रति है, महिलाओं के प्रति है। तो मैं आपके माध्यम से पूछना चाहता हूँ, क्या कि इस देश में आज आदिवासी जंगलों में अभी भी लकड़ियाँ चुनने को मजबूर है कि नहीं? क्या आज आदिवासी लोग अभी भी दो टाइम का भोजन उन्हें नहीं मिल पाता है? आप अस्सी करोड़ भोजन पूरे देश के लोगों को दे रहे हैं, लेकिन फिर भी वो भोजन का जो वो अनाज है वो उन तक नहीं पहुंच पा रहा है। तो ये किस तरह का न्याय है? किस तरह की बात करते हैं आपकी, आप आदिवासी महिलाओं का सम्मान करते हैं? तो ये मैं आपको बार-बार कहता हूँ और हमारी पार्टी भी बार-बार कहती आई है कि भारतीय जनता पार्टी की बात दोहरे चरित्र है, दोहरी बातें होती हैं, जो कहते हैं वो करते नहीं हैं। आज देश में जो, जो प्रॉब्लम्स है उसको एड्रेस नहीं करने के लिए, उससे बचने के लिए ये मंदिर का मुद्दा बनाया जा रहा है। आप क्या जवाब देंगे लोगों के सामने जब जाएंगे, जब लोग आपसे पूछेंगे कि दो करोड़ रोजगार का आपने वादा किया था, आपके पास कोई उत्तर नहीं हुआ क्योंकि आपने रोजगार दिया नहीं। आज घर घर महंगाई से परेशान है। आज जब आपसे प्रश्न किया जाएगा कि महंगाई का क्या हुआ, क्यों ज़रूरत की जो वस्तुएं हैं वो महंगाई बहुत महंगी हो गई, तो आपके पास कोई जवाब नहीं होगा। आज धार्मिक उन्माद पूरे देश में फैल करके समाज में धर्म, धर्म के कारण लोग भाई भाई दुश्मन हो गए। आप क्या जवाब देंगे? क्या जो हम जिस चीज़ के लिए भारत जाना जाता है, जिस एकता के लिए भारत जाना जाता है, जिस यूनिटी और डाइवर्सिटी के लिए भारत जाना जाता है, क्या वो रह रहा है?
आज जहर बो दिया गया हमारे समाज में, तो आज ये जहर बो दिया गया, वो आने वाला समय में अगर इसको हम सही नहीं होगा ये और इनकी असलियत लोगों तक नहीं पहुंचेगी, तो आने वाला समय में हमारा जो जनरेशन है और आने वाली जो पीढ़ी है वो कहीं की नहीं रहेगी।
लेकिन मोदी जी तो कह रहे हैं ना सर कि वो महिलाओं के लिए बहुत सारे ऐसे योजना देश में लाए हैं जिनसे उनको फ़ायदा हो रही है। उज्ज्वला योजना का गिनवाते हैं, बैंक में अकाउंट खुलवाने का गिनवाते हैं, महिलाओं को सम्मान में जो फंड जारी हो रहा है उसका योजना गिनवा रहे हैं। उसके बाद इस तरीके से महिलाओं का आप आरोप लगा रहे हैं कि वो अपमान कर रहे हैं, तो इसमें कुछ समझ में नहीं आ रहा है।
आरोप का आरोप कहाँ लगा रहे हैं? जिस महिला के बारे में उन्होंने मोदी जी ने साफ साफ कहा कि आपको ये मिला या नहीं मिला, उसी महिला का फिर इंटरव्यू आया कि नहीं मुझे ये नहीं मिला। वो तो पूरे दुनिया देख रही है, मेरे कहने नहीं कहने से क्या होगा? आप बताइए कि मैं गलत बोल रहा हूं। तो जो भारतीय जनता पार्टी और प्रधानमंत्री जी को जुमला फेंकने का आदत है, जुमला फेंक रहा है, फेंक रहे हैं, लोग अगर नहीं समझेंगे अब तो बहुत मुश्किल है। क्योंकि अब देखिए क्या है ना कि देश में जो जिस तरह से महंगाई व्याप्त हो गया है, बेरोजगारी व्याप्त हो गया है, इससे लोगों को निजात बहुत ज़रूरी है और लोग ये समझ रहे हैं। लेकिन मंदिर मुद्दा, मस्जिद मुद्दा ला करके आपसी लड़ाई लगवाने का काम ये लोग कर रहे हैं, तो ये सही नहीं है।
आखिरी सवाल रहेगा सर, क्या लग रहा है कि राष्ट्रपति का बार बार होता हुआ अपमान बीजेपी के तरफ से क्यों और न बुलाने का क्या कारण?
तो मैंने आपको शुरू में कही है, रा, राष्ट्रपति महोदया को अगर नहीं बुलाया जा रहा है तो ये देश के संविधान का अपमान है। देश, एक महिला हमारी जो एक विधवा महिला जो है वो राष्ट्रपति के पद पे आपने बैठा तो दिया, लेकिन सम्मान उनको नहीं मिल रहा है। सम्मान इसलिए नहीं मिल रहा है कि उन्हें इस कार्यक्रम में पहला पहला व्यक्ति कोई देश का होता है जिसे वहाँ जाना चाहिए तो वो राष्ट्रपति महोदया थी, लेकिन आपने उन्हें निमंत्रण ना दे करके पूरे महिलाओं का को आ, आ, सम, के सम्मान को ठेस पहुंचाया है, पूरे दलितों के सम्मान को ठेस पहुंचाया है, पूरे आदिवासियों के सम्मान को ठेस पहुंचाया है। तो अब इसमें मैं बोलूं नहीं,
क्रेडिट क्रेडिट लेने का होड़ है। अगर राष्ट्रपति के द्वारा अगर पूजा अर्चना करवा दिया जाए या रामलला का विराजमान हो जाए तो बीजेपी को क्रेडिट नहीं मिल पाएगी, नरेंद्र मोदी को क्रेडिट नहीं मिल पाएगी।
मतलब ये तो देश में पहली बार दिखाया जा रहा है कि रामलला पहली बार आ रहे हैं, ऐसा तो है नहीं। श्री राम हमारे हृदय में बसते हैं और आ, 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 हमारे आराध्य पुरुष हैं, तो लेकिन आज इस तरह से दिखाया जा रहा है कि श्री रामलला पहली बार देश में आ रहे हैं और विराजमान किया जाएगा। तो ये सिर्फ और सिर्फ चुनाव के लिए ऐसा किया जा रहा है। और देखिए आज देश के जितने संत हैं उन्होंने रिफ्यूज़ कर दिया वहाँ जाने के लिए। आखिर क्या ऐसा रीज़न है कि सभी सभी जितने बड़े बड़े देश में जो मठ हैं, वहाँ के जो पीठाधीश हैं, जो बड़े बड़े महंत हैं, उन्होंने रिफ्यूज़ कर दिया। कुछ ना कुछ रीज़न तो रहा होगा कि प्राण प्रतिष्ठा किस तरह से होगी, सारा प्रोसेस पे उन्होंने क्वेश्चन मार्क लगा दिया है। तो क्या वो रामद्रोही हैं? मैं आपके माध्यम से अपने भारतीय जनता पार्टी के मित्रों से पूछना चाहूँगा कि आज जितने भी पुरी के संत हैं या और भी जितने भी जितने भी जो पीठ हैं वहाँ के जो संत हैं, वो जो नहीं जा रहे हैं, तो क्या वो रामद्रोही हो गए? जो ये लोग कह रहे हैं कि रामद्रोही हो जाते हैं। और आपको निर्मोही अखाड़ा के जो हेड हैं उनका भी बयान आया है कि वो कहेंगे, वो कह रहे हैं कि दलितों की पूजा अर्चना श्री राम मंदिर में नहीं की जा सकती है, वो नहीं करा सकते हैं। तो क्या मैं भारतीय जनता पार्टी से पूछना चाहूँगा कि क्या वो इस चीज़ से सहमत हैं, और सहमत अगर हैं तो क्यों हैं, ये बताइए। वो
मोदी जी भी तो कहते हैं ना सर कि मैं भी तो अति पिछड़ा समाज से हूँ, वो भी तो अपने बयान में कहे हुए हैं।
नहीं तो कह, कहने और करने में फ़र्क है ना। आप जो कह रहे हैं और धरातल पे जो हो रहा है उसमें ज़मीन आसमान का अंतर दिख रहा है। हाँ, जब आ, आज वर्षों पहले हमारा हनुमान मंदिर पटना में स्थापित हुआ और वो एक हेरिटेज है, समझ लीजिए, जिस तरह से वो विश्व विख्यात विख्यात है और एक दलित वहाँ का पुजारी है, लेकिन कभी उस पर राजनीतिक राजनीतिकरण उसका हुआ? कभी नहीं हुआ। लेकिन आज देखिए किस तरह से राम मंदिर पर की राजनीति की जा रही है।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। जी हाँ, तो आप आदित्य पासवान जी को सुन रहे थे। इन्होंने साफ तौर पे कहा कि देश में हो रहा बार बार राष्ट्रपति का अपमान अब जो congress है वो नहीं सहने वाली है और एक बार फिर से रामलला के आगमन पर राष्ट्रपति को न्योता नहीं भेजना ये बहुत कुछ बयां करता है। क्या कारण है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा राष्ट्रपति को न्योता नहीं भेजा गया, ये तो अभी तक साफ नहीं हो पाया है, लेकिन कयासों के दौर बहुत सारे जारी हैं और ऐसे तमाम खबरों के लिए बने रहिएगा आप हमारे साथ।